Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे टाटा पावर्स के बारे में। जितना जल्दी हो सकता है उतना ही जल्दी इसका हम लोग डिटेल में देखेंगे कि यहाँ पे हम लोग को क्या प्रोस्पेक्टिव हो सकता है और क्या किस हिसाब से हम लोग को यहाँ पे कंपनी को व्यू करना चाहिए। देखो, पहले चीज़ स्टार्ट करने से पहले आगे मतलब अपना एक बार को पहले हम अपना पर्सनल व्यू दे देते हैं कि यहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि कंपनी का जो बेस्ट था अभी के लिए फिलहाल वो हमें लगता है कि बिहाइंड है। क्योंकि अगर आपको देखो, अगर इस पर्पज से यहाँ पे टाटा पावर बाय करते हो कि यहाँ पे ईवी चार्जिंग पॉइंट्स लगेंगे या वो होंगे, कंपनी केपेक्स कर रही है, तो वो एक अच्छी बात है। बट अगर आप लोग ओवरऑल अगर देखा जाए तो कंपनी के वो रेवेन्यू का टेन परसेंट भी लाके नहीं देगा। तो जब कंपनी का टेन परसेंट लाके नहीं देगा कंपनी का, तो बहुत ज़्यादा उसका रेवेन्यू पे भी कोई इम्पैक्ट बड़ा नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ पे अगर अल्टीमेटली देखा जाए तो हमें ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि लोग बहुत ज़्यादा मतलब एक्सपेक्टेशन के हिसाब से यहाँ पे टाटा पावर्स को देखते हैं कि रेवेन्यू कंपनी का काफ़ी अच्छा ज़्यादा और काफ़ी बड़ा बड़े अमाउंट से बढ़ेगा। तो हमें नहीं लगता कि वो चीज़ फिलहाल अभी पॉसिबल है। ऑल्दो अगर यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी के अंदर एक और चीज़ है कि कंपनी यहाँ पे एक यूटिलिटी सेक्टर के अंदर है। यूटिलिटी सेक्टर थोड़ा सा मतलब स्लो ग्रोथ पे रहता है। यहाँ पे तेईस परसेंट की ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है तीन साल की, तो वो थोड़ा सा मतलब कहेंगे कि एक्सेप्शनल केस है, ये हर बार आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसे फॉर इंस्टेंस अगर दो हज़ार बाईस से लेकर अगर यहाँ पे दो हज़ार बीस तक के अंदर देखा जाए तो कंपनी की सेल्स ऑलमोस्ट उसी लेवल पे थी, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ी। अब वही चीज़ हम लोग यहाँ पे देखा जाए तो दो हज़ार बाईस और तेईस के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी से सेल्स नहीं बढ़ रही है फिलहाल। अगर पिछले तीन साल की देखें तब यहाँ पे डेफिनेटली एक अच्छा ग्रोथ देखने के लिए मिला है। तो ये चीज़ आपको समझना कि कांस्टेंट ग्रोथ यहाँ पे नहीं रहती है। एक एक साल मतलब हो सकता है कि बढ़ जाए एक दो साल में अचानक से, फिर लॉन्ग टर्म में देखोगे पाँच छः साल दस साल के अंदर सेल्स ऑलमोस्ट कांस्टेंट रहती है और वही सेम चीज़ यहाँ पे कंपनी के नेट प्रॉफिट के साथ भी होता है। तो हमें नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कोई अग्रेसिव ग्रोथ यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी, लेकिन फिर भी अगर आप लोग यहाँ पे बाइंग करना चाहते हो बारह तेरह परसेंट के लिए एनुअली, और इस हिसाब से अगर आप लोग रिटर्न अगर चाहते हो कि एक मतलब पोर्टफोलियो में एक स्टेबलाइजर हो, तो उस हिसाब से आप लोग थोड़ा सा बाय कर सकते हो। क्योंकि यूटिलिटी कंपनी के अंदर एक चीज़ और होती है कि डिविडेंड्स आपको ठीक ठाक मिल जाता है। अब इसमें एक बार चेक कर लेते हैं क्योंकि प्राइवेट कंपनी है थोड़ी सी, डिविडेंड बाकी मतलब पब्लिक सेक्टर में देखोगे तो ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, लेकिन पॉइंट सेवन सेवन भी ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है फिलहाल। अब चार्ट पे चल के देखा जाए तो चार्ट पे अगर आपको देखोगे तो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि काफ़ी समय से कंपनी कंसोलिडेट कर रही है। यहाँ पे अगर देखोगे तो हुआ क्या था कि पिछली बार जब इन वाले लेवल से ब्रेकआउट देखने के मिले, ये वाली रैली जो थी वो हम लोग को इसलिए भी मिली थी क्योंकि हमें लगता है कि पीयर ग्रुप से कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे छूट गया था। उस समय अडानी वानी भी आए थे, उसमें वहाँ पे उनके अंदर एक अच्छी खासी रैली देखने के लिए मिली थी, तो पीयर को कहीं ना कहीं मैच करने के लिए भी कंपनी थोड़ा सा ऊपर भागती है। लेकिन अगर यहाँ पे देखा जाए तो ओवरऑल जो रैली का पीरियड था और कंसोलिडेशन का ऑलमोस्ट बराबर आ चुका है। सेम चीज़ हमने यहाँ पे आपको हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर भी बोली थी, जब ये दोनों चीज़ें बराबर हो जाती हैं कहीं ना कहीं कंपनी थोड़ा सा साइडवेज जाके नीचे भी गिरने के चांसेस वहाँ पे बढ़ जाता है। ऑल्दो कोई भी चीज़ यहाँ पे परफेक्ट नहीं होती, मार्केट ऑब्वियसली यहाँ पे यहाँ पे ब्रेक करके अपसाइड भी दे सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ी से हमें नहीं लगता कि आपको यहाँ पे मार्केट के अंदर मोमेंटम मिलेगा। ब्रेकआउट ट्रेड करना है तो ठीक है, और अगर आपको यहाँ पे लंबे समय के लिए पोर्टफोलियो में ऐसे कोई कंपनी ढूंढ रहे हो जो दस बारह परसेंट आपको दे पाए या एनवायरनमेंट फ्रेंडली आप लोग बाइंग करनी चाहते हो कंपनी या ईएसजी पर्पज़ के लिए, तो उस हिसाब से भी आप लोग देख सकते हो कंपनी को अभी के लिए। लेकिन फिलहाल अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव रिटर्न यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं हम। अगर फ्रेश बाइंग करनी है तो 269.40 के ऊपर आप लोग यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। अभी के लिए फिलहाल चलेंगे। अच्छा, यहाँ पे अर्निंग सरप्राइज भी देखने के लिए मिली थी 13% के आसपास, रेवेन्यू भी देखने के लिए नहीं मिला था। यहाँ पे हम लोग को एस्टिमेट, यहाँ पे जो अर्निंग्स थी यहाँ पे मतलब नेट प्रॉफिट के अंदर थोड़ा बहुत हम लोग को यहाँ पे ग्रोथ देखने के लिए मिली है ज़्यादा। और सेल्स वाइज देखोगे तो सेल्स में थोड़ा सा यहाँ पे डाउन साइड सरप्राइज देखने के लिए मिला, तो ये थोड़ा सा एक कंसिडर करने वाली बात है। ऑल्दो कोई इतनी मेजर फैक्टर नहीं है, जब रेवेन्यू और अर्निंग्स दोनों ही बीट करते हैं एस्टिमेट को तब एक थोड़ा सा मेजर न्यूज़ बनती है। अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.